Hello everyone, welcome to Wi-Fi Study which is a part of Unacademy group दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं GKK top 20 questions जो की exam के point of view से काफी important होने वाले हैं तो आप इस वीडियो को सुरू से लेके end तक देखेगा और 20 में से कितने questions के answer आप सही कर पाते हैं नीचे comment box में भी जरू बतेगा वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के साथ में share भी जरू करिएगा देखे दोस्तों मेरी अभी दो classes होती है Unacademy पर special classes यानि की free classes है आप उनको भी देख सकते हैं और जो ये मैं YouTube पर 1000 questions की series चला रखी है वो दोस्तों एक तो दिन में 5 बजे है और एक रात में 11 बजे दोनों ही classes important है दोनों को देख लिया करें दोस्तों Unacademy Plus के क्या-क्या benefits है अगर आप Unacademy Plus subscription जोइन करते हैं तो आपको live classes मिलती है structure course मिलता है weekly test unlimited access personal guidance आपको मिल जाती है test analysis आपको मिल जाता है expert की guidelines आपको मिल जाती है study planner, study matter ये सारी चीज़े आपको मिल जाती है अगर आप Unacademy पर subscription जोइन करते हैं किसी भी exam के लिए तो use करिएगा code study 10 और दोस्तों combat में भी enroll कर लिजगा 16 January को जो आपका combat होने वाला है जिसमें 40 question मिलेंगे 40 minute में cover करने होंगे इसका link नीचे description box में मिल जाएगा और आप इस code को apply करके free of cost उसमें enroll कर सकते हैं 19 December से सफलता बैच सुरू हो रहा है सफलता बैच की जो दोस्तों fees है वो आपकी 7800 है यानि की 325 पर month ये 24 month की है और जैसे आप इस code को apply करेंगे तो ये fees और भी कम हो जाएगे 12 month की fees आपकी पढ़ती है 542 पर month 6 month की थोड़ी महंगी होती है तो आप ये तो 12 month या 24 month ही join करिएगा बाकी सारी test free of cost है आप इनको देख सकते हैं अगेडमी की SSC category में जाके चलिए अभी शुरू करते हैं आज की सीरीज को प्लीज पुरा एंट तक देखेगा दोस्तो इससे पहले जो 25 question हमने किये है वो river से संबंदित question थे अभी dam से संबंदित question साने वाले हैं तो इस वीडियो को end तक देख लेना और पहला question है निमलिकित में से कौन सा बांद कृष्णा नदी पर नहीं है यहां से सुनना नहीं है पूछा गया है तो guys इस question का right answer हो जाएगा कृष्णा राज सागर यानि की option हो जाएगा आपका B right answer देखे कृष्णा राजा सागर बांद 1932 में करनाटक में मैसूर और मांडिया जिले के लिए कावरी नदी के पार बनाय गया था तो ये point आप नोट कर सकते हैं बांद का नाम मैसूर समराज्य की ततकालीन सासक कृष्णा राज वाडियार फोर्थ के लिए रखा गया था ये भी आप लोगों को याद अखना है ठीक है चले अगला कोष्ण हमारा आता है कि निमलिकित का मिलान कीचे यानि कि आपको बांद और नदी का मिलान करना है कौन सा बांद किस नदी पर है तो यहाँ पर अगर मैं मिलान की बात करू दोस्तो तो हीरा कुन बांद जो है वो आपका महा नदी पर हो जाएगा तो अब ये देखे पहले A का फोर्थ किसमे है सब में A का फोर्थ है सोरी इसमें नहीं है इसको अठा देते हैं दूसरा आपका आता है थीन बांद ये रवी पर है तो अब देखे बी का तीसरा किसमे है तो बी का तीसरा इसमें है फिर आपका आता है सलाल प्रियोजना तो सलाल प्रियोजना आपकी कहां पर है चैनाब रिवर पर तो C का B कहां पर है C का 2 यानि की तो guys right answer इसका B हो जाएगा तो ये आप लोगों को note कर लेना है ठीक है चले उत्राखंड के तीरी बांद का निर्मान नदी पर किया गया था किस नदी पर किया गया था ये बताना है दोस्तो उत्राखंड के तीरी बांद का निर्मान किया गया था भागीरती नदी पर यानि की option हो जाएगा C right answer ये आप लोगों को या दखना है देखे तीरी डेम is the highest डेम इन इंडिया ये पॉइंट भी आप लोगों को पता होना चाहिए ठीक है दोस्तो चल लेजी अगला question आता है शरी नगर निमलिकित में से किस नदी के किनारे इस्तित है तो ये आपका हिस्तित है जेलम नदी के किनारे तो right answer is option D ये आप लोगों को याद अखना है निमलिकित में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसीन का हिस्सा नहीं है जल्दी से बताइए तो guys इस question का right answer होगा that is option C यानि की राजिस्थान जो है आपका नर्मदा बेसीन का हिस्सा नहीं है या आप लोगो याद अखना है देखें यहाँ पर अगर मैं बात कर दोस्तों नर्मदा भारत की सबसे बड़ी पस्टी में बहने वाली और पांच भी सबसे बड़ी नदी है या मद्य परदेश में एक बड़े चेतर के अलावा मारास्ट और गुजरात के कुछ छेतर में भी फैली है तो यह पॉइंट भी आप लोग नौट कर सकते हैं ठीक है गाईस बाकी आप यह डिटेल की जो पीडिया पहना यह आप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं यह अरब सागर में कैमबे की खाड़ी में गिरने से पहले यह विद्या और सत्पुडा पाडियों के बीच दककन ट्रेप से बहती है यह चीज भी आप लोग याद रख सकते हैं नर्मदा का चेतरफल और जिसे लगबग 87% मध्यपरदेश में है यह पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं अगला कोश्चन है निमलिकित में से कौन एक ट्रांस हिमाल्य नहीं है तो इन में से एक ट्रांस हिमाल्य दोस्तो कौन सा नहीं है तो अगर बात करूं मैं सतलूज की तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो सतलूज ठीक है, सतलोच एक trans हímाल्या नहीं है और trans हímाल्या दोस्तों नदिया महान हímाल्या से आगे निकलती है यह आप लोगों को याद रखना है ठीक है, ये सारी डिटेल आप बाद में पढ़ सकते हैं PDF को डाउनलोड करके टेलिग्राम से, टेलिग्राम कराम सोरब बलिक ओफिशल है नीचे डिस्केप्शिन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा उपरुक्त में से कौन सा परवा अनाचल पर्देश से होकर बहती है तो उपरुक्त में से कौन सी जो परवा है दोस्तों अनाचल परदेश से होकर बहती है इस Question का Right Answer यानि कि लोहित और सुबन सिरी तो रैट आंसर इस ऑप्षण बी हो जाएगा दोस्तों कोशन आता है गोहाटी नदी के किनारे इस्थित है गोहाटी आपको बताना है किस नदी के किनारे इस्थित है जल्दी से आंसर बताईए दोस्तो ग्वाटी ब्रहंपुत्र नदी के तटपर सिलोंग पठार की तलहटी के बीच इस्थित है तो right answer is option ब्रहंपुत्र यह आप लोगों को याद अखना है निमलकित में से कौन गंगा की एक सायक नदी नहीं है दोस्तो यहाँ पे इंद्रावती जो है यह गंगा की एक सायक नदी नहीं है तो यह भी आप लोगों को याद अखना है दोस्तो next है Alexander और राजा जर जरा के बीच high depends की लड़ाई high dispense नदी के तटपर लड़ी गई थी जिसे अब इस रूप से जाना जाता है तो guys इस question का right answer क्या हो जाएगा इस question का सही उत्तर होने वाला है जेलम नदी की तटपर यानि की option आपका इस right answer हो जाएगा चलिए वे अगला question है आंद परदेश के साथ कोन सा राज्य वस्धारा जल विवाद में सामिल है तो वस्धारा जल विवाद में कोन सा राज्य दोस्तों related है यहाँ पर एक तो आपका आंदरपरदेश इन्हों ने बताए दिया तो उडिसा इसका right answer हो जाएगा ठीक है आंदरपरदेश और उडिसा ठीक है ना चले तो भारत में उडिसा और आंदरपरदेश राज्य में तिरिकुल्या और गोदावरी के बीच एक महत्पूर नदी वस्धारा बहती है चले जी अगला कोशन आता है यह नदी काला हंडी जिले के थ्वामूल रामपूर और उडिसा के रायगड जिले के कल्यान सिंगपूर से निकलती है और लगबग 254 किलोमेटर की दूरी तक चलती है दोस्तो यह आंदरपरदेश के कलिंग पतनम में बंगाल की खाड़ी में मिलती है यह पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते है कोशन आता है रामगंगा नदी पर बना रामगंगा बान किस राज्य में इस्थित है दोस्तो यह इस्थित है उतराखंड में तो right answer is option D कोशन आता है मानस नदी निमलिकित में से किस नदी की सायक नदी है तो ये सायक नदी है दोस्तो बरंपूत्र की ठीक है, right answer is option D question आता है आपका next महाद्याई नदी किस राज्य में उत्पन होती है तो महाद्याई नदी किस राज्य में उत्पन होती है ये उत्पन होती है दोस्तो करनाटक में तो पस्चिम में बहने वाली माद्याई नदी करनाटक के बेलगावी जिले के भीमगड़ वन्यजीव अभ्यारन से उत्पन होती है ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते है भायत की सबसे लंबी सायक नदी कौन सी है दोस्तो यमुना जो है ये सबसे बड़ी, सबसे लंबी सायक नदी है यानि कि ट्रिब्यूटरी रिवर है तो राइट आंसर इस ओप्शन सी, ये आप लोगों को याद दखना है निमलिकित में से कौन सी नदी वड़ोधरा सहर से गुजरती है तो विश्वा मेतर दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा यानि कि A is the right answer कौशन है सेंडबार बेरियर दीप या परवाल भित्या द्वारा पानी के एक बड़े निकाए आमतोर पर महासागर से सनरक्षित उत्थेल निकाए को कहा जाता है तो इसे कहा जाता है लेंगून यानि कि C यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कोशन आता है दोस्तों गवानता नामो बे निमलिकित मेंसे किस देश में इस्थित है तो यह इस्थित है दोस्तों क्यूबा में यानि कि right answer is option भी यह आप लोग या दख सकते हैं कोशन आता है आपका यहाँ पर किस देश में दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा है सबसे लंबी तटरेखा दोस्तों कनड़क ही है तो right answer यहाँ पर option A हो जाएगा कोशन है विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है तो विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है मेक्सिको की खाड़ी तो right answer is option D यह आप लोगों को याद अखना है दोस्तों question आता है आपका व्यपार के दरिस्टी कौन से सबसे वेस्ट महासागर कौन सा है तो व्यपार के दरिस्टी कौन से सबसे वेस्ट महासागर दोस्तों आपका पढ़ता है Atlantic Ocean यानि की right answer is option B यह आप लोगों को याद अखना है question है सूंडा ट्रेंज कहां इस्थित है तो सूंडा ट्रेंज दोस्तों आपका Indian Ocean में इस्थित है यानि की C is the right answer question आता है dolphin challenge ridge कहां इस्थित है तो dolphin challenge ridge is located in तो इस question का right answer हो जाएगा Atlantic महासागर यानि की option A is the right answer question है परसिद ring of fire किस में इस्थित है दोस्तों परसिद ring of fire किस में इस्थित है तो right answer is specific ocean यानि की C यहाँ पे right answer हो जाएगा ठीक है तो देखे यह मैंने इससे पहली वीडियो की थी उसमें 25 question मैंने river से संबंदित कराये थे इसमें dam से संबंदित कराये तो 50 question के series सी हमारी please like जरूर कर दिया करें ठीक है ना चले next चलते हैं और देखे गाईज एक बहुत ही अच्छा feature जो की unacademy पर आपको मिल जाता है जहाँ पे आप report कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की study से related नहीं था तो आप उसको report करके अपना prize win कर सकते हैं ठीक है नीचे ही description box में आपको एक form मिल जाएगा जिसमें आप ये चीजे भेज के और जो सबसे पहले भेजेगा उसको prize मिलेगा ठीक है वाकि thank you so much guys चैनल को subscribe कर लिजेगा पीडियाप भी आप डाउनलोड कर सकते हैं बैल आइकन को on रखिए और वीडियो को like और share करना भूलिएगा मात ठीक है और देखिए unacademy पर मेरी दो special classes हो रही है इसके बारे मैं मैं बता देता हूँ एक तो दिन में होती है दोस्तो धाई बजे ठीक है और एक होती है रात को 11 बजे दोनों ही important है और दोनों classes को आप कैसे देख पाऊगे नीचे description box में मेरी profile का link आपको मिल जाएगा unacademy profile का link उस पे click करना है follow कर लेना है और follow करते ही आपके पास notifications आने start हो जाए हो जाएंगे ठीक है तो चलिए मिलते है next class में thank you so much